जय हिंद दोस्तों, आपके अपने YouTube channel study news 24 में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं AIR FORce group C के फॉर्म फिलअप के बारे में। AIR FORce group C ने बहुत अच्छी वैकेंसी निकाल दी है, जिसकी हम आज डिटेल से बात करेंगे और फॉर्म फिलअप की फुल जानकारी लेंगे। फॉर्म फिलअप की जानकारी लेने से पहले हम ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर चलते हैं। इसमें इंडियन AIR FORCE में अलग अलग कमांड्स में अलग अलग वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, जिसका advertisement number zero five slash two zero two one slash D R रखा गया है, जिसमें हेडक्वार्टर सेंट्रल कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, हेडक्वार्टर ईस्टर्न कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, साउथ वेस्टर्न कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, ट्रेनिंग कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, वेस्टर्न एयर कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, मेंटेनेंस कमांड में वैकेंसियाँ निकाली गई हैं, जिसकी हम आज डिटेल से बात करेंगे और फॉर्म फिलअप की फुल जानकारी लेंगे। सबसे पहले हम इस फॉर्म की स्टार्टिंग डेट की बात करते हैं तो तीस दस दो हज़ार इक्कीस से ये फॉर्म offline माध्यम से भरे जाने स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट उनतीस नवंबर 2021 रखी गई है। इसमें एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है। एज एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम एज 25 साल रखी गई है और एस सी एस टी को नियमानुसार छूट प्रदान की जाएगी। डॉक्यूमेंट की बात करें तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की मार्कशीट जो अपनी दसवीं की मार्कशीट होती है वो साथ में लगेगी और टेक्निकल क्वालिफिकेशन की हमारे पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो वो लगेगा। फिजिकली जो हैंडीकैप्स, जो फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं उनका जो सर्टिफिकेट होता है वो साथ में लगेगा। एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट किसी प्रकार का जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होता है वो साथ में लगेगा। कास्ट सर्टिफिकेट साथ में लगेगा। डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अगर हम एक्स सर्विस मैन है तो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट साथ में लगेगा। और एक सेल्फ एड्रेस एनवलप होता है, जो छोटा एनवलप होता है उसके अंदर दस रुपये का डाक टिकट लगेगा और दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगेंगी और ऑल डॉक्यूमेंट्स जो कि सेल्फ अटेस्टेड होंगे वो साथ में लगेंगे। तो चलो दोस्तों, हम अब फॉर्म फिलअप के बारे में पूरी जानकारी लेते हैं। फॉर्म फिलअप से पहले आप इस चैनल पे नए हैं तो बेल आइकन को दबा लें ताकि आपको न्यू न्यू रिक्रूटमेंट से संबंधित जानकारी आपको मिलती रहे। हमारे चैनल पर offline व ऑनलाइन से संबंधित हर प्रकार की जानकारी आपको तुरंत प्रभाव से मिलती रहेगी।
तो चलो दोस्तों, हम फॉर्म फिलअप की जानकारी लेते हैं। सबसे पहले application for the post of में आपको जिस ट्रेड से आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं, जैसे एच के एस से या एम टी एस से या फिर एल डी सी से, तो आपको लिख देना है। और इन, इनके आगे आप एम टी एस से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको पॉइंट नंबर एक में air officer commanding air force station Agra UP two eight two double zero eight आपको लिख देना है। जैसे कि यहाँ पे यहाँ पे आपको लिख देना है। फिर पॉइंट नंबर एक में पोस्ट अप्लाइड फॉर, जिस पोस्ट से आप अप्लाई कर रहे हैं, जैसे एम टी एस से कर रहे हैं, एल डी सी से कर रहे हैं, वो आपको यहाँ पे लिख देना है। पॉइंट नंबर दो में कैंडिडेट्स ऑफ नेम, कैंडिडेट का नाम लिखना है। और पॉइंट नंबर थ्री में फादर नेम, अपने पिताजी का नाम लिख देना है। पॉइंट नंबर फोर में डेट ऑफ बर्थ, जो अपनी डेट ऑफ बर्थ जो दसवीं की अंक तालिका में दे रखी है वो अपने को यहाँ पे लिख देनी है। पॉइंट नंबर फाइव में age as on the last date, last date को जितनी अपनी उम्र होती है वो यहाँ पे लिखनी है। जैसे इस फॉर्म की लास्ट डेट उनतीस नवंबर है तो उनतीस नवंबर तक जितनी अपनी उम्र होती है ना वो आपको इस कॉल पाँच नंबर कॉलम में लिख देनी है। जैसे मैंने लिख दी है ईयर इक्कीस साल मंथ पाँच महीने और डे चौबीस दिन। पॉइंट नंबर सिक्स में अपना फुल एड्रेस लिख देना है। पॉइंट नंबर सेवन में भी अपना फुल एड्रेस लिख देना है। पॉइंट नंबर सिक्स में कॉरपोरेंडस एड्रेस लिखना है, मतलब कि हम जहां अपनी डाक मंगवाना चाहते हैं वो एड्रेस लिखना है। और पॉइंट से नंबर सेवन में परमानेंट एड्रेस, मतलब कि हम जहां के रहने वाले हैं वो एड्रेस लिखना है। अगर आप जहां पे रहते हैं वहीं अपनी डाक मंगवाना चाहते हैं तो पॉइंट नंबर सिक्स और पॉइंट नंबर सेवन में दोनों में सेम एड्रेस लिखना है। पॉइंट नंबर एट में अपनी कास्ट लिख देनी है। पॉइंट नंबर नाइन में एजुकेशन क्वालिफिकेशन लिख देना है। पॉइंट नंबर दस में अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो यस कर देना है, अगर नहीं है तो आपको नो कर देना है। पॉइंट नंबर ग्यारह में कैटेगरी फॉर विच अप्लाइड, मतलब कि जिस आ, जिस कैटेगरी से आप फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं वो आपको कैटेगरी लिखनी है। जैसे पॉइंट नंबर एट में अपनी कैटेगरी मान लो कि जनरल है, और पॉइंट नंबर इलेवन में अपन को मान लो कि मैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी से फॉर्म अप्लाई कर रहा हूँ तो मैंने ई डब्ल्यू एस कैटेगरी लिख दी है।
और पॉइंट नंबर नंबर ट्वेल्व में अगर हमारे पास टेक्निकल ट्रेनिंग से कोई एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो यस कर देना है, अगर नहीं है तो नो कर देना है। पॉइंट नंबर तेरह में डोमिसाइल सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी लगानी है और कॉलम में यस कर देना है। पॉइंट नंबर चौदह में अगर हमारे एम्प्लॉयमेंट में अगर हम रजिस्टर्ड हैं तो यस करेंगे, अगर नहीं है तो नो कर देंगे। पॉइंट नंबर पंद्रह और अपनी पॉइंट नंबर पंद्रह के नीचे डेट दे रखी है, इसमें अपनी जिस दिन अपन फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं वो डेट लिख देंगे और सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट और अपने साइन कर देंगे। और फॉर ऑफिशियल रिकॉर्ड ओनली में अपन को कुछ नहीं लिखना है। इसी प्रकार फॉर्म का पहला पृष्ठ समाप्त हो जाता है और दूसरा पृष्ठ नॉलेजमेंट कार्ड का है, जो कि इसके अंदर पोस्ट ऑफ अपनी पोस्ट लिख देनी है जिस पोस्ट से हम अप्लाई कर रहे हैं, और नेम नेम लिख देना है, फादर नेम लिख देना है और तीन नंबर कॉलम में अपना फुल एड्रेस लिख देना है और इंडेक्स नंबर में कुछ नहीं लिखना है, खाली छोड़ देना है और पॉइंट नंबर फाइव को भी खाली छोड़ देना है और राइट साइड में अपनी फ़ोटो चिपका देनी है, उसे सेल्फ अटेस्टेड कर देनी है। इसी प्रकार नॉलेजमेंट कार्ड में भी राइट साइड में फ़ोटो चिपकानी है और उसे सेल्फ अटेस्टेड कर देनी है। दोस्तों, इस फॉर्म को अच्छे से ध्यानपूर्वक भरना, क्योंकि इस इस फॉर्म में किसी प्रकार की कोई गलती हो जाएगी तो फॉर्म आपका रिजेक्ट हो सकता है। तो दोस्तों, इसमें दो एनवलप लगेंगे, एक छोटा एनवलप और एक बड़ा एनवलप। एक छोटा एनवलप जो कि बड़े एनवलप और डॉक्यूमेंट के साथ में वहाँ पे डाक के साथ पोस्ट होगा और एक बड़ा एनवलप होगा जिसके ऊपर हम वहाँ का एड्रेस लिख के पोस्ट भेजेंगे। तो दोस्तों, एक छोटा एनवलप इस प्रकार का लेना है जिस पे अपना एड्रेस लिख देना है, अपना फुल एड्रेस लिख देना है और इसमें मोबाइल नंबर भी साथ में लिखने हैं, क्योंकि जब भी अपनी डाक अपने पास के नज़दीकी डाकघर में आएगी तो वहाँ का पोस्टमैन हमें मोबाइल नंबर से हम कॉल करके हमें तुरंत सूचना दे देगा कि हम तुम्हारा कॉल लेटर आया हुआ है। एक बड़ा एनवलप लेना है जिसके ऊपर application for the post of MTS जिस पोस्ट से हम अप्लाई कर रहे हैं वो लिख देनी है और कैटेगरी जिस कैटेगरी से हम आते हैं वो लिख देनी है और advertisement number zero five slash two zero two one slash D R लिख देना है और टू में जहां हम डाक भेजना चाहते हैं वो लिख देना है। जैसे मैंने air officer commanding air force station Agra UP में डाक को भेज भेजना है तो मैंने ये एड्रेस लिख दिया है। अलग अलग ट्रेड से संबंधित अलग अलग एयरफोर्स स्टेशन के एड्रेस दिए गए हैं तो वो यहाँ पे लिखने हैं और फ्रॉम में अपना फुल एड्रेस लिख देना है, विद मोबाइल नंबर सहित लिख देना है और ओनली ऑर्डरली डाक टिकट मतलब कि साधारण पोस्ट द्वारा ही इसे भेजना है। स्पीड पोस्ट द्वारा इस फॉर्म को अप्लाई नहीं करना है। दोस्तों, इस फॉर्म से संबंधित आपको किसी भी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और मैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच कर दूंगा, जिससे आप इस फॉर्म को अच्छे से रीड करके इस फॉर्म को ऑफलाइन माध्यम से अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। धन्यवाद।